नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के channel में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 9 अगस्त 2017 को फर्स्ट शिफ्ट में हुआ SSC CGL का एग्जाम। और ये हमारी फिफ्थ वीडियो है और इससे पहले की जितनी वीडियो उसके अंदर हमने 8 अगस्त के तीनों शिफ्ट के एग्जाम कर लिए हैं और फिफ्थ अगस्त का फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हमने कर लिया है। और यहाँ पर 25 क्वेश्चन English Grammar के जैसे कि हम करते आ रहे हैं, ये आप लोगों को एक प्रीव्यू, मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है previous year practice, SSC previous year practice करके, तो वहां पर आप जाएंगे आपको सारी वीडियोस वहां मिल जाएंगे। क्लियर। अब प्रीवियस ईयर वाले करें ही क्यों, काफ़ी काफ़ी सारे बच्चों के दिमाग में तो एक तो ये सवाल भी उठता है, सर प्रीवियस ईयर करने से क्या फ़ायदा। देखिए प्रीवियस ईयर करने के दो फायदे, <clears throat> फायदे तो वैसे बहुत सारे हैं, वैसे मेनली दो कर लेते हैं। एक तो ये कि कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो एज it is आ जाते हैं, क्लियर। दूसरा फायदा ये आपको एग्जाम पैटर्न का पता चल जाएगा, ठीक है। फायदे तो और भी हैं, फायदे ये कि आपकी रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगी। रिवीजन कैसे अच्छे से हो जाएगी, देखिए इसके अंदर जो भी प्रीवियस ईयर के पेपर होते हैं, एग्जाम होते हैं, तो उसके अंदर जब भी आप पूरा सेट लगाने बैठते हो तो आपकी सारी, जैसे फिलर्स हो गए, पी क्यू आर एस हो गए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, पैसिव एक्टिव, और इसके अलावा fill in the blank, sentence improvement, similar words, opposite words, spelling test, error, सारी चीज़ें आ जाती हैं वहाँ पर। तो एक तरीके का पूरा आपका इंग्लिश की एक तैयारी वहाँ पर हो जाती है एक साथ। और जिन्होंने, जिनकी पूरी अच्छे से तैयारी होगी उनके लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है कि मॉक टेस्ट से पहले आप प्रीवियस ईयर के एग्जाम देखें। और जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये होता है कि एक बार एग्जाम में जाने से पहले एग्जाम पैटर्न कैसा होगा, हैबिचुअल हो जाए उस एग्जाम के लिए, तो उनके लिए प्रीवियस ईयर बेटर होता है। क्लियर। तो बहुत हर चीज़ के लिए, चाहे वो आप SSC कर रहे हो, आप किसी भी एग्जाम को देने जा रहे हो, तो प्रीवियस ईयर तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम का पता होना चाहिए। होता है ना कि हम लड़ने जा रहे हैं, एटलीस्ट दुश्मन का तो पता हो कि दुश्मन कैसा होता है। क्लियर। तो आज ये फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन दोनों एरर के ऊपर है। पहली ट्राई आप लोगों ने करनी है, जैसा हम करते आ रहे हैं कि आप पहले कोशिश करेंगे इन दोनों को करने की। चलिए एक बार वीडियो पॉज करिए और करने की कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इन दोनों क्वेश्चंस को करने की कोशिश की होगी। और एक चीज़ मैं आपको पहले यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि आप लोगों को ये जो पीडीएफ है ना, इस वीडियो में जो वो आपके सामने आ रहा है लिखा हुआ, एक जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगी टेलीग्राम पे ही। मैं टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए। पूरा एग्जाम मतलब कि SSC के जो इसमें तो आपको इंग्लिश इंग्लिश का दिख रहा है, उसमें सारा का सारा पूरा का पूरा एग्जाम मैं आप लोगों के लिए वहाँ पर अपलोड कर दूंगा। क्लियर। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है, if you had, if you had told me earlier I will help you. अच्छा, एक छोटी सी चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, छोटी तो क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इफ या फिर when, if या व्हेन के साथ अगर हैड आ जाए, ठीक है, इफ या हैड के साथ हैड प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए, तो ये जो होता है ना, ये जो क्लोज होता है, ठीक है, ये क्लोज होता है, इसके बाद जो सेकंड क्लोज आएगा ना, उसमें क्या होगा, would, would have, would have plus में वर्ब की थर्ड फॉर्म। वुड की जगह कुड है, माइट, ये भी आ सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड क्लोज में क्या होता है, वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये होता है फर्स्ट क्लोज। देखो फर्स्ट क्लोज आप किसी को भी कह लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। क्लोज होते हैं, first clause, second clause, second clause. कहने का मतलब यह है कि आप अगर इस वुड को पहले भी लेके आ जाएंगे, वुड हैव ये वाला क्लोज अगर पहले लिख दें और ये वाला क्लोज बाद में लिख दें, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसमें कोई मैटर नहीं करता। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि इफ और व्हेन के साथ हैड प्लस की वर्ब की थर्ड फॉर्म आए, उसके बाद जो सेकंड क्लोज होगा वो वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में होगा। अब क्लोज क्या होते हैं सर, ये तो एक बड़ी चीज आ जाती है। सर क्लोज क्या होते हैं, देखिए क्लोज क्या है, इसके लिए मैंने एक वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवा रखी है ऑलरेडी, इंग्लिश, English Grammar करके एक मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, जाकर वहां पर आप देखिए, वहां पर मैंने प्रोनाउन कवर मतलब खत्म होने वाला है हमारा, आ, हम प्रैक्टिस पे पहुंचने वाले हैं, रिलेटिव प्रोनाउन खत्म होने वाला है, तो बहुत डिटेल से चीज़ों को कराया, उसी के अंदर मैंने आप लोगों को क्लोज भी करवाया। तो थोड़ा बहुत मैं आप लोगों को इनकी इसकी इन्फॉर्मेशन दूं। देखिए इन्फॉर्मेशन ये है कि क्लोज उसे कहते हैं जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर मिल जाए। एक सेंटेंस में कितने क्लोज हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, या इवन एक ही हो सकता है, उसे ही कम सेंटेंस कह देंगे, समझ रहे हो। सेंटेंस में अगर सब्जेक्ट और वर्ब के पेयर गिन लो, जितने पेयर मिलेंगे उतने ही क्लोज मिलेंगे, क्लियर। और दो क्लोज को जोड़ने के लिए कंजंक्शन की जरूरत होती है, इतना ध्यान रखना। अब यहां पर आते हैं, if you had told me earlier I will help you. यहां पर इफ से लेकर, इफ से लेकर अर्लियर तक, इसकी हिंदी में बता देता हूं। हिंदी ये है, अगर तुमने मुझे पहले बोला होता तो मैं तुम्हारी हेल्प कर, कर दिया होता, अगर तुमने मुझे पहले बोला होता या बताया होता तो मैं तुम्हारी हेल्प कर देता, इस, इसकी हिंदी है। अच्छा, यहाँ पर इफ से लेकर ये अर्लियर तक ही हो गया आपके सामने फर्स्ट क्लोज, तो यानी इफ और व्हेन से जुड़ा हुआ है, इसके साथ हेड आया हुआ है, ये रहा हेड, इसके साथ वो आपकी थर्ड फॉर्म आई है, ये रही tell told told second third form आई हुई है। चलो अब यहाँ पर जो अगला क्लोज आएगा ना, जो अगला क्लोज आएगा वुड है प्लस में की थर्ड फॉर्म में होना चाहिए। यहाँ क्या लिख रखा है, विल हेल्प, तो ये वाली चीज है ना, ये गलत दे रखी है, ये गलत दे रखी है। तो यहाँ पर क्या आएगा, would, would have, would have, यहाँ पर हेल्प्ड यू, मैंने कंजूसी कर दी, यहीं लिख दिया वुड हैव हेल्प्ड यू। तो यहाँ पर आएगा एरर किसके अंदर, थर्ड के अंदर। ये कंडीशनल्स वाले हैं, ये कंडीशनल्स वाले हैं सेंटेंस, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कंडीशंस मैं करवाने वाला हूं, तो अभी से ही कह रहा हूं कि सब्सक्राइब करके रख लेना चैनल को, और बहुत बढ़िया डिटेल से करेंगे। सर ये क्या है, सर ये रूल याद करना पड़ेगा, बिल्कुल भी नहीं भाई, बिल्कुल भी याद नहीं करना पड़ेगा आपको रूल को। ये इफ के साथ हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगा तो ये क्या वुड कुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना पड़ेगा, सर ये होता क्या है, बहुत क्रिस्टल क्लियर करके चीजें आप लोगों को समझाऊंगा। लेकिन अगर वो चीजें यहां समझाने बैठो ना, यहां पर अगर इस वीडियो के अंदर समझाने बैठा तो दिक्कत ही होगी कि लेंथ ही बहुत हो जाएगा, क्योंकि कंडीशनल सेंटेंस है, काफी सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक छोटा सा एक एग्जांपल देता हूं। जो वर्ब होती है ना, वर्ब बोले तो क्रिया, वर्ब से क्या बनती है, वर्ब की फॉर्म बनती है, ठीक है ना, first form, second form, third form बनती है, और उस वर्ब की फॉर्म से दो चीजें बनती हैं, ठीक है। जो एक तो हम बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, एक होता है टेंस और एक है पास्ट सब्जेक्टिव मूड कहते हैं उसको, ठीक है, पास्ट सब्जेक्टिव मूड। और ये वाली जो चीज है ना, ये वाला जो एरर आपके सामने आया हुआ है, ये पास्ट सब्जेक्टिव मूड में से आया हुआ है। ये जो आप ये जो बोल रहे हो ना हैड टोल्ड, ये आप बोलो कहीं सर ये हैड जो है ना ये हेल्पिंग वर्ब है और ये टोल्ड जो है ये मेन वर्ब है, और इसका मतलब ये हैड आया हुआ है यानी पास्ट, पास्ट परफेक्ट है सर ये, तो ये पास्ट परफेक्ट नहीं है, समझ रहे हैं इस चीज को, ये पास्ट परफेक्ट टेंस नहीं है, कुछ और है, इसको कहते हैं पास्ट सब्जेक्टिव मूड। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है ये आपके रीडिंग के लिए, आपके लिए स्पीकिंग के लिए, इवन राइटिंग के लिए, हर चीज के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है। होता है ना, हम कहते हैं कि काश, कि काश मैं पढ़ लिया होता तो मैं एग्जाम क्रैक कर गया होता, काश तुमने मेहनत की होती तो तुमने एग्जाम क्रैक कर लिया होता। तो इस काश को आप इंग्लिश में कैसे बोलोगे? या तो एक तो आई विश या फिर ये if. If you had worked hard, if you had worked hard you would have cleared this exam या दैट एग्जाम। समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? ये जो चीज होती है ना, काश है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अभी तो समझो इसके लिए इफ व्हेन अगर इसके साथ ही आए तो सिंपल फंडा अपना ये अपना लो। ओके, आओ जरा सेकंड सेंटेंस पे चलते हैं। सेकंड सेंटेंस है her mother is angry and indifferent to me. भैया यहां पर एरर क्या है? यहां पर हो गया ना पहले वाले में, अच्छा थर्ड में, अच्छा एरर यहां पर क्या है? इस सेंटेंस में एरर निकालने से पहले एक छोटा सा वाक्य मुझे आप लोगों को समझाना है, समझिए जरा। यहां पर मैं यहां पर एक सेंटेंस लिखता हूं, मैंने लिखा he can, he can help, he can help you and will help you. समझो जरा इस सेंटेंस का मतलब क्या हो। मैं कह रहा हूं he can help and will help you, भैया वो तुम्हारी हेल्प कर सकता है और वो हेल्प करेगा, समझ रहे हो इस चीज को। अब यहां पर ये कैन और विल दोनों क्या है, मोडाल है, और मोडाल के साथ दूसरे में क्या आती है, मोडाल के बाद देखो मोडाल्स जो होते हैं, मॉडल्स जो होते हैं उसके साथ वर्ब की बेस फॉर्म आती है। अब वर्ब की बेस फॉर्म आई हुई है कैन के साथ भी और विल के साथ भी, और दोनों के दोनों वर्ब की बेस फॉर्म जो है वो सेम है, मतलब कि हेल्प हेल्प दोनों लगी हुई है। तो इस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं ना, इस कंडीशन में हम ये कह सकते हैं he can and will, he can and will help you. तो ये वाली जो चीज़ है हम यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि अब ये इस एंड कंजंक्शन से हमने जोड़ दिया एक तरीके से ये समझा जाएगा। अब यहाँ पर जो विल के साथ हेल्प आया हुआ वो कैन के साथ भी लगा हुआ है, समझ रहे हो, क्योंकि दोनों सेंटेंस हमने देखा कि दोनों वर्ब जो थी वो कॉमन थी, हेल्प हेल्प कॉमन थी कैन और विल के साथ, क्लियर। और तो इस चीज को हम बाहर निकाल सकते हैं, एक ये चीज। तो सेम चीज यहां पर होती है, कुछ ये जो एंड कंजंक्शन होती है ना, एंड कंजंक्शन होती है, ये एक तरीके का कॉमन बाहर निकाल लेती है, फिर ये समझा जाता है वो उसके पिछले वाले वर्ड के साथ भी लिखा हुआ है और इस अगले वाले वर्ड के साथ भी लिखा हुआ है। यानी ये जो टू लिखा हुआ है ना, ये जो टू लिखा हुआ है ये माना जाएगा इस एंग्री के साथ भी लिखा हुआ है टू, Angry to and indifferent to me, actual में ये है। लेकिन अब मैं एक सेंटेंस और लिखता हूं। मैं सेंटेंस मैंने लिखा he have, he have, he has, has आना था, हैज, हैव कहां से लगा दिया मैंने, he has helped, he has helped you, he has helped you and you बाद में लगाएंगे, एंड विल हेल्प यू, वह तुम्हारी हेल्प कर चुका है और तुम्हारी हेल्प करेगा। अच्छा यहाँ पर विल लगा, हेल्प लगाना भूल गया, एक मिनट इसको इरेज कर लेते हैं, क्यों थोड़े खिचड़ी पकाएं यहाँ पर, ठीक है, एकदम प्यार से लिखेंगे, अच्छा अच्छा सुंदर सुंदर सा फील आनी चाहिए, मैं भी राइटिंग अच्छी कर रहा हूँ, ठीक है। ही विल हेल्प यू, ठीक है, यहाँ पर हो गया सेंटेंस खत्म। अब यहाँ पर अगर मैं ये एंड लगाऊं यहाँ पर और ये हेल्प्ड हटाकर इस हेल्प से काम चला लूँ, ठीक है, तो ये गलत होगा। थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं, हमारे पास पावर है कलर चेंज करने की, तो कलर कलर चेंज कर लेते हैं। तो अब देखो जरा, ये जो हेल्प्ड है ना, ये जो हेल्प्ड है, यहां पर जो है, यहां पर हेल्प दोनों देखो, वर्ब तो भले ही है, हेल्प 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 से बना हुआ है, हेल्प्ड थर्ड फॉर्म लगी हुई है, लेकिन अब मैं ये नहीं कर सकता ही, अब मैं ये नहीं कर सकता he has, he has and will, he has and will help you, ये नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि ये जो हेल्प है ना वो मान, अब ये ये माना जाएगा यहां पर जो हेल्प लिखी हुई है वो इस हैज के साथ भी लिखी हुई है। एक्चुअल में हैज के साथ तो हेल्प आती है ना, अगर फॉर्म अलग है तो भैया वो लिखनी पड़ेगी, फॉर्म अलग है तो वो लिखनी पड़ेगी। अगर सेम होती है और दोनों की वर्ब भी सेम होती तो काम चल जाता, लेकिन यहां पर फॉर्म अलग है। सेम यहां वाला कॉन्सेप्ट है। एंग्री जो है ना, एंग्री के बाद आती है विद प्रीपोजिशन, एंग्री के साथ आती है विद प्रीपोजिशन, तो यहां पर हमें विद लिखना पड़ेगा। अगर टू होता तो काम चल जाता, angry to and indifferent to में टू एक जगह लगा दो काम चल जाएगा, एंड से माना जाएगा कि एंग्री के साथ भी और इनडिफरेंट के साथ भी है। लेकिन यहां पर अगर प्रीपोजिशन अलग आ रही है, देखिए कुछ एडजेक्टिव ऐसे होते हैं जो अपने साथ फिक्स्ड प्रीपोजिशन लेके चलते हैं, जैसे पिछली वीडियोस में कहा था एक्यूज्ड, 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 एक्यूज्ड था ना, हाँ शायद एक्यूज्ड टू था, एक्यूज्ड टू होता है उसके साथ, उसके साथ फोर लगाया हुआ था, एक्यूज्ड ऑफ होता है, सच्ची टू क्या, मैं टू यहां पर ध्यान आ रहा है, एक्यूज्ड ऑफ होता है, वहां पर फोर लगा रखा था पिछली वीडियो में जैसे मैंने बताया था, ठीक है। तो यहां पर एंग्री के साथ विद आएगा ना कि टू आएगा, ध्यान रखना। अब टू आता तो वहां पर तो क्लियर ही था। अब यहां पर हमें लिखना पड़ेगा her mother is angry with and indifferent to me, समझ में आया? तो यहां पर एरर किसके अंदर आ गया, सेकंड के अंदर। तो ये हो गया, काफी टाइम लगा दिया इन दोनों सेंटेंस को करवाने में, बट ये वाली चीजें चीजें होती है ना वो आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाती है। चलिए यहाँ पर आप काम करिए, थर्ड और फोर्थ को करिए, फिल इन द ब्लैंक्स है। इतने हम क्या कर लेते हैं, इतने भैया हम कलर चेंज कर लेते हैं, अरे रेड कलर हो जाओ, हमें लाल कलर थोड़ा ज़्यादा ही पसंद है, ठीक है, ओके, हाँ भाई हो गया होगा, उम्मीद करता हूँ आप लोगों का। जो थर्ड सेंटेंस है, थर्ड सेंटेंस जिसमें फिल इन द ब्लैंक्स है, हमें उसमें क्या कर रहे हैं, आपके सामने आया जो चार ऑप्शन दिए हैं भरने हैं, बस सिंपल सी बात है, चार दो नंबर लेके जाओ भरो। अच्छा, don't loiter, loiter, don't loiter dash the corridor. Loiter का मतलब होता है घूमना, भैया घूमो मत, कॉरिडोर के चारों तरफ मत घूमो यार, घूमो मत। तो अराउंड, ठीक है, don't loiter around the corridor, clear. अच्छा, I will scold him when, अच्छा ये फिर से व्हेन वाला, ये ध्यान रखना, इफ, मैं साफ साफ लिखता हूँ यहाँ पे इफ और व्हेन। अभी जैसे मैंने बताया ना, अगर इसके बाद हैड आए और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखा हो तब तो हमारी कंडीशन अलग होती है, लेकिन अगर इफ और व्हेन के साथ सिंपल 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 प्रेजेंट आए, सिंपल प्रेजेंट आए, तो उसके बाद जो ये फर्स्ट क्लोज होता है ना, ये फर्स्ट क्लोज होता है, उसके बाद जो क्लोज आता है ना, उसके अंदर आता है सिंपल सिंपल फ्यूचर। ध्यान रखना इस चीज का। तो जरा देखो, अब ये वाला फर्स्ट क्लोज है, ये वाला सेकंड क्लोज है, और कोई फर्क नहीं पड़ता, आप उठाकर इसको पहले लेके चले जाओ या आप इसको उठाकर इसके बाद लेके चले जाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पिछली वाली सेंटेंस में ये इफ वाला पहले था, अब इस वाले सेंटेंस में ये देखिए I will scold, I will scold him, ये वाली चीज पहले है, मैं उसे डांटूंगा, मैं उसे डांटूंगा, I will scold him when, when यहां पर देखिए अब व्हेन लगा हुआ है, ये देखिए अब क्या आना है, simple future, simple future will help नहीं होता, ये नहीं होता, ये नहीं होता। अरे सर काहे का टाइम पास कर रहे हो, सेकंड लगाओ ना, तो यहां पर आएगा ही कम्स, ही कम्स। क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है ये, कंडीशंस में आते हैं, हम बहुत अच्छे से इसको करने वाले हैं, तो सब्सक्राइब करके रखना, बार बार बोल रहा हूं मैं, ओके। चलिए फिफ्थ और सिक्स्थ जो वर्ड है वो है सिमिलर, मतलब सिमिलर आपको ढूंढने हैं। मलीफ्लुअस, मलीफ्लुअस में आपको मीनिंग ढूंढना है, इनमें क्या होना है, डोज, इन चारों में मीनिंग ढूंढना है कि डोज का सिमिलर मीनिंग क्या है। चलिए एक बार कोशिश करिए, ट्राई करिए एक बार। ओके चलिए अब बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। देखिए मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जितना मैं आप लोगों को कह रहा हूं ना करें आप, बेहतर रहेगा, क्योंकि आपके सामने चीज़ें चल रही हैं, आपने एक बार वीडियो पॉज करके एक बार तुक्का ही मार के देख लिया, तुक्का नहीं लगा कोई ना वीडियो चला लीजिए, एटलीस्ट आपने ट्राई तो किया। अब उससे क्या होगा, आपने तुक्का मारा, आपको गलती पता चली, यार गलत था, वो दिमाग में रहेगी चीज़, यार वो मैंने गलत किया था, वहां पे मुझे सही करवाया गया था, तो एक उसे प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है याद करने की। साइकोलॉजिकल गेम है भैया, साइकोलॉजिकल। अच्छा फिफ्थ पे आते हैं, मलीफ्लुअस। मलीफ्लुअस का मतलब क्या होता है? मलीफ्लुअस का मतलब होता है मधुर। मधुर बोले तो बहुत ही प्यारा यार, मीठा, ठीक है, मीठा, शहद जैसा, ठीक है, शहद, तो इसका मतलब होता है शहद, मीठा, मधुर, शहद। अच्छा शिवर, शिवर का मतलब होता है कांपना, शिवर का मतलब होता है कांपना। मीनिंग मैं बता देता हूँ ना, आप खुद बता देना। फ्रैंक, फ्रैंक का मतलब आपस में घुल मिल जाना। इमोरल, इमोरल का मतलब होता है अनैतिक, अनैतिक। अच्छा तो मीनिंग क्या बचा, डल सेट, डल सेट का मतलब होता है मधुर। अरे अब तो लगा ही दो ना, क्या आएगा? अरे सर क्या बात कर रहे हो, फोर्थ है इसका, क्या मजाक कर रखा है आपने, मेलीफ्लुअस का मतलब हो गया यहाँ पर डल सेट। अच्छा डोज, डोज का मतलब होता है बचना, टालना, ठीक है, अपना बचाव करना, हटा देना, ठीक है। सोफन, सोफन भैया बहुत आसान है, सोफन मतलब सॉफ्ट से बना हुआ है। ऑर्डर, कायोटिक, कायोटिक का मतलब होता है अराजकता, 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 अराजकता मतलब जहाँ पर कानून ना हो, सब तितर बितर हुए पड़े हो, तो वो तो बचना है तो यहाँ पर अवॉइड, अवॉइड कर दो सर, टोच का हो गया अवॉइड, क्लियर। इतने सारे वर्ड्स हो गए आपके सामने। और एक और चीज़, ये जो डलसेट है ना, डलसेट, ये एट अगस्त, एट अगस्त दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह थर्ड शिफ्ट में आया था। थर्ड शिफ्ट में क्या आया था इसमें, raucous, R A U C O U S, raucous, raucous का मतलब होता है कर्कश, कड़वा, तो इसका अपोजिट पूछा गया था, ठीक है, इसका अपोजिट पूछा गया था, इसका अपोजिट पूछा गया था, अपोजिट में ये था डलसेट। तो यहाँ पर देखा आपने, जो मतलब एक दिन पहले उसका अपोजिट पूछ लिया, अगले दिन उसका सिमिलर पूछ लिया। SSC भी ट्रिक कर रही है, थोड़ा इसका भी ध्यान रख लेना, ठीक है। तो अपना ध्यान रखते रहना, जब एग्जाम हो ना, चार महीने एग्जाम होने में अभी कुछ टाइम बचे, तो जब पेपर देने जाओ ना तो पूछ लेना भैया क्या हुआ था तुम्हारे पेपर में, क्या आया था, थोड़ा बहुत जानकारी रखना कि किस टाइप के आ रहे हैं, हार्ड आ रहा है या फिर मॉडरेट आ रहा है या फिर ईजी आ रहा है, ठीक है। आ जाओ जरा सेवन्थ क्वेश्चन पे आते हैं। सेवन्थ में क्या करना है, अरे क्या करना है सर, सिमिलर ढूंढ लिया ना, अभी अल्टरनेटिव यानी अल्टरनेटिव या अपोजिट मीनिंग ढूंढिए हम इनका। अच्छा अपोजिट किसका, मेरिट्रीशियस, मेरिट्रीशियस का और नेबुलियस का। अच्छा उम्मीद करता हूँ आपने ढूंढ लिया होगा, मैंने वीडियो पॉज करने का टाइम नहीं दिया होगा, कर लिया करो। अब मेरिट्रीशियस का मतलब होता है, कई होते हैं ना दिखावा करते हैं यार, बड़ा शो ऑफ करता है बंदा, दिखावा करना, ठीक है, दिखावा करने वाला। अब ब्रेजन, नेचुरल, एग्जाम्पलरी, गॉडी, गॉडी का मतलब होता है भड़कीला, भड़कीला एकदम भड़कीला, चमकीला, ये वाला, तो दिखावा करना। अब नेचुरल, नेचुरल होता है एकदम प्राकृतिक बंदा है, ऐसा कुछ नहीं है यार, वो, वो कोई दिखावा नहीं करता, एकदम नेचुरल बंदा है, ठीक है। इसका हो गया अपोजिट मेरिट्रीशियस का क्या हो गया, नेचुरल। अच्छा आगे आते हैं नेबुलस। नेबुलस का मतलब होता है अस्पष्ट, अस्पष्ट, अस्पष्ट का मतलब समझ रहे हो ना, जो स्पष्ट नहीं है <laughs> तो मतलब जो क्लियर नहीं है। अब ये चीज सामने चमक रही है, क्या डेफिनेट, अरे स्पष्ट डेफिनेट होगा, यहां पर हो गया, तो इसका नेबुलस का मतलब हो गया, यानी इसका अपोजिट हो गया डेफिनेट। इनकोएट, इनकोएट का मतलब होता है विकसित ना होना है, विकसित एक तरीके का। डिस्मल और सलन, सलन का मतलब, इन दोनों का मतलब है उदास, उदास, निराशाजनक, क्लियर। तो यहाँ पर भी आप लोगों को चार, देखिए चार पहले, चार नहीं चार क्यों, आठ, यहाँ पर आठ पहले, तो सोलह वर्ड्स की आपकी रिवीजन हो चुकी है, सोलह और ये चार, ये तो अलग ही रह गए, सोलह और चार बीस, तो बीस वर्ड्स आप यहाँ से सीख के जा रहे हो। ऐसा नहीं है कि आपका बेनिफिट नहीं हो रहा, बेनिफिट ही हो रहा है, पिछले और सीख रहे हो, कुछ ये चीज़ें भी आ जाएं। क्योंकि देखिए नो सुनर वाला मैंने आप लोगों को बताया, नो सुनर, नो सुनर वाला कितनी बार रिपीट हुआ है, नो सुनर के साथ देन आएगा, ठीक है, ये वाली चीज़। हार्डली के साथ, हार्डली के साथ वैन आएगा, ये वाली चीज़ तो मैंने आप लोगों को बता रखी है, ये रिपीट भी हुई है पिछले क्वेश्चन में, तो क्या पता कुछ भी क्वेश्चन आ जाए, रिपीट हो जाए, तो इसलिए बेनिफिट है। साथ ही साथ आपको पैटर्न पता चल रहा है ना कि ऐसा होने वाला है, हमें ऐसे ऐसे ढूंढना है। फिर ये देखिए आपके सामने ईडियम्स, दो ईडियम्स आए हुए हैं, जरा एक बार कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने कोशिश की होगी। अच्छा, नाइन्थ है spick and span. Spick and span, spick and span का मतलब होता है नीट एंड क्लीन। अच्छा, नीट एंड क्लीन, इसका आ गया थर्ड। अब ईडियम्स सर कैसे करें सर, ईडियम्स तो बहुत सारे हैं। देखिए ये ईडियम्स के लिए ना मैंने भी, मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ, आपके लिए तत्पर हूँ मैं। प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने, वो उस प्लेलिस्ट का नाम है ईडियम्स, ईडियम्स, ईडियम्स नाम है, idioms and phrase, idiom and phrase करके उसका नाम रखा है मैंने। तो वहाँ पर आप जाके देखेंगे तो ये ईडियम्स बड़े ही मैंने इमेज के थ्रू कराए हुए हैं, इमेज के थ्रू या फिर आ, कोई ट्रिक के थ्रू, जहाँ पर इमेज लगी उस इमेज से, जहाँ मीनिंग आया वहाँ मीनिंग से उस चीज़ को मैंने कराया। याद करने की प्रोबेबिलिटी आपकी वहाँ रख जाए, बढ़ जाएगी। सारी पीडीएफ मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करा रखी है, तो हेल्प कर रखे है बहुत ज़्यादा मैंने आप लोगों को एग्जाम के लिए, ठीक है। तो एस ये इंग्लिश के लिए तो आप यहाँ से बेफिक्र हो सकते हैं। अच्छा, टेंथ पे आते हैं। टेंथ है to draw the long bow. To draw the long bow, long bow का मतलब होता है धनुष, ठीक है, धनुष, बहुत लंबा धनुष ड्रॉ कर देना। टू एग्जेजरेट मतलब बढ़ा चढ़ाकर, अतिशयोक्ति, टू एग्जेजरेट, तो इसका आ गया यहां पर सेकंड। क्लियर हुआ? आओ जरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही है सेंटेंस इंप्रूवमेंट। किसमें सेंटेंस इंप्रूवमेंट करना है? ये जो आपको बोल्ड अक्षर्स में दिख रहे हैं ना, बोल्ड अक्षर्स में, इनकी जगह और अच्छी चीज क्या आ सकती है आपके नीचे यहाँ पर नीचे जो है चार ऑप्शन दे रखे हैं। अगर आपको लगता है आ सकती है तो ठीक है, नहीं आ सकती तो नो इंप्रूवमेंट लगाओ भैया, कोई इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है, एकदम बढ़िया है। तो ऐसे ही जरा करिए इलेवेंथ को। ओ चलो अब मैं कर देता हूँ। इलेवेंथ है by rescuing the child from fire the local resident added another feather to his cap. देखिए ये फेदर टू his cap जो है ना, एक तरीके का ईडियम्स है। इसका मतलब क्या होता है कि ऐसा कुछ अचीवमेंट कर लेना कि भैया हमें अपने ऊपर प्राउड हो जाए, to do something that we can proud on our self, वो वाली चीज होगी। अब यहां पर इसका मतलब क्या होगा, भैया प्राउड की बात है, कुछ ना कुछ तो अचीव किया होगा, मेड अ सिग्निफिकेंट अचीवमेंट। तो इसका आ गया इलेवेंथ का फर्स्ट, क्लियर। अच्छा अगले पे चलते हैं। अगला है the government plans, government plan कर रही है to take up, to take up the construction project soon. मतलब क्या प्लान्स कर रही है आ, शुरू करने का। देखिए अब इसके मीनिंग बता देता हूँ। ये टेक ऑन और टेक इन का मतलब होता है भर्ती करना, दोनों का मतलब है भर्ती करना, ठीक है, ले लेना, भर्ती करना, ठीक है, यह ध्यान रखना। अब टेक ऑफ का मतलब होता है कपड़े उतारना या फिर उड़ाना, ये चीज होती है। अब मुझे बताओ, मैं एक टेकअप का मतलब होता है विचार करना, शुरू करना, विचार करना विचार करना, विचार करना या फिर शुरू करना इसका मीनिंग है, ठीक है। ये यहाँ पर आप जरा इस सेंटेंस को पढ़ो, the government plans to take up the construction project soon, मतलब जो गवर्नमेंट है वो प्लान कर रही है, अ, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को शुरू करने का। ऑब्वियसली बिल्कुल सही है यार, सेंटेंस एकदम सही है, तो इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है क्या? अरे नहीं यार, काहे की जरूरत, तो सेंटेंस नो इंप्रूवमेंट रहेगा यहाँ पर, क्लियर। तो इलेवेंथ में आएगा फर्स्ट और ट्वेल्थ में आएगा फोर्थ, ओके। अच्छा, थर्टींथ और फोर्टींथ क्या, इसको कहते हैं वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, मतलब अनेक शब्दों का एक शब्द होना। आपके सामने एक लाइन दी हुई है, मैंने आपको मौका नहीं दिया, चलिए एक बार वीडियो पॉज करिए और करने की कोशिश करिए। ओके, अब मैं आप मेरी बारी आती है, माय टर्न। अच्छा चलिए, a man devoid of kind feeling and sympathy. Devoid का मतलब होता है खाली, एकदम वंचित, मतलब एक मैन, एक इंसान जो बिल्कुल खाली है फीलिंग्स, दयालु फीलिंग्स के लिए, सिंपैथी के लिए, मतलब है ही नहीं उसके अंदर, तो वो कैसा होगा? वो यार कठोर होगा। तो इसका मतलब होता है कैलोस, कैलोस का मतलब होता है कठोर, तो इसका आएगा आपके सामने फर्स्ट। क्रेडुलस, क्रेडुलस का मतलब होता है भाई साहब किसी पे विश्वास करना है। गुलीबल का मतलब होता है भाई धोखा खा जाना, ये बंदे को आप फुद्दू बना सकते हो मिनटों में, ठीक है। बोहेमियन, बोहेमियन एक तरीके का आर्टिस्ट, अ, कह सकते हो आप, आर्टिस्ट के आर्ट के तौर पर इसका यूज किया जाता है, क्लियर। अब आते हैं one who eats too much, जो बहुत ज़्यादा खाता हूँ, जो बहुत ज़्यादा खाता हूँ कौन होता है? पेटू। पेटू को इंग्लिश में कहते हैं, पेटू को इंग्लिश में कहते हैं ग्लूटन, पेटू को इंग्लिश में कहते हैं ग्लूटन। तो ये हो गया आपके सामने इसका आंसर। इम्पोस्टर होता है नकली, मतलब, अ, जालसाजी करने वाला, अ, चेहरा बदलने वाला एक तरीके का, ठीक है। अच्छा, ये थर्ड है हाइपोकॉन्ड्री, हाइपोकॉन्ड्रिक, हाइपोकॉन्ड्रियक। हाइपोकॉन्ड्रियक का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा चिंतित हो अपनी हेल्थ को लेकर, बहुत ज़्यादा। अगल, अगला जो फोर्थ है वो है इंटरस्टेट। इंटरस्टेट, इंटरस्टेट का मतलब होता है भाई साहब अपनी वसीयत लिखे बिना ही मर जाना, ठीक है, इंटरस्टेट। क्लियर हुआ यहाँ पे। तो ये देखिए आपके सामने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी इतने सारे आ गए, आ जाओ जरा। अब ये वाले जो फिफ्टींथ और सिक्सटींथ जो हैं वो आप लोगों को करने हैं, अ, खुद ट्राई करना है, स्पेलिंग टेस्ट है, अ, एक गलत है, तीन चार, तीन सही है, एक गलत है। ओके करिए जरा। आओ बात करते हैं फिफ्टीन में। फिफ्टीन में फोर फीट, अ, गो-, गोरिल्ला, करप्ट, ये बिल्कुल सही है। ब्लिसफुल गलत है। ब्लिसफुल क्या आना है, एक, एक चीज आएगी इसमें, एक चीज क्या आएगी, ये वाली, ठीक है। अ, अच्छा सिक्सटीन में सिक्सटीन है एफोरेस्टेशन, एफोरेस्टेशन बिल्कुल सही है। ट्रांसल्यूशन, ट्रांसल्यूशन में यहाँ एस नहीं आएगा, यहाँ सी आएगा, तो इसका ध्यान रखना है। तो स्पेलिंग में तो ये चार नंबर बहुत ईजी है, आप आसानी से कर सकते हो। स्पेलिंग टेस्ट की आपको तैयारी रखनी है। अच्छा सेवनटीन्थ और एटीन्थ क्वेश्चन जो है वो पी क्यू आर एस से रिलेटेड आएंगे, यानी चार नंबर के क्वेश्चन तो यहाँ से हो गए।
अब एक पेज पे एक ही आ पाया, यानी एक स्लाइड पे एक ही आ पाया। पिछली बार तो दो दो लेके आ रहा था, क्योंकि ये वाला जो क्वेश्चन है इस बार बड़ा है। मैंने सोचा कंजूसी काहे को करते हैं, कौन सा पेज लग रहा है भैया, है स्लाइड जो है डिजिटल तो पहुंचे हुए हैं, वैसे ही पेज बचाए रहे हैं तो एक स्लाइड एक्स्ट्रा यूज कर लेते हैं। तो सेवनटीन क्वेश्चन, एक बार खुद वीडियो पॉज करिए, एक बार कोशिश करिए कि आप क्या करने की कोशिश करेंगे, कौन सा आएगा आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है, एक बार जरा कोशिश करिए। चलिए अब मेरी बारी करने की, ठीक है। अब एक बार जरा यहाँ पर आओ, एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल क्या, ऑप्शंस में देखो, ऑप्शन में देखा है एस क्यू और पी, एस क्यू और पी, ये तीन है, यानी इन तीनों से सेंटेंस की शुरुआत होनी है, इन तीनों से सेंटेंस की शुरुआत होनी है। तो जरा एक बार ऊपर वाले से स्टार्ट कर लेते हैं, यानी आर तो आएगा नहीं ना, आर तो आएगा नहीं। चलो पी पे आते हैं, पी पे आते हैं, पी कहता है the aim must be, the aim must be ensure that our country does not experience either paucity और a surfeit of trained in manpower in any specific segment of our economic. तो पॉसिटी का मतलब होता है कमी और इस सरफेट का मतलब होता है अधिकता, बहुत ज्यादा अधिकता। अच्छा, हमें क्या करना है, हमारा जो सपना है ये करना होना चाहिए कि जो हमारे देश के, देश के लिए जिस जिस सेगमेंट में कमी है उसको पूरा करे। देखिए कोई सेगमेंट है, मान लें मैं कह रहा हूँ कि कंप्यूटर साइंस के आज हमें बच्चे चाहिए, ठीक है, तो इसमें कमी है, तो हमारा एम ऐसा होना चाहिए कि हम इतने यहाँ पर रख दें कि कमी ना हो और अधिकता ना हो। भैया इतना रख दिया कि यहाँ पर भर भर के रख दिया, हर कोई कंप्यूटर साइंस का डिप्लोमा या डिग्री करके घूम रहा है, तो भैया ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो the aim must be ensure that our our country does not any experience, कुछ ऐसा एक्सपीरियंस ना करे कि उसको किसी सेक्टर में कमी हो जाए या फिर किसी सेक्टर के अंदर अधिकता ही हो जाए। क्लियर, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब इस सेंटेंस का मीनिंग हो गया, ये सारे सेंटेंस के मीनिंग बता देता हूं। अच्छा, क्यू, क्यू जो कह रहा है when we set, when we set about the task, when we set about the task of higher education, जब हम एक, एक सेट करते हैं, एक टास्क को सेट करते हैं हायर एजुकेशन के लिए, we should be absolutely, absolutely clear in our perception of the goals of education in the specific context of our nation's development. तो हमें क्लियर होना चाहिए, हमें क्लियर होना चाहिए हमारे गोल के प्रति, हमारे गोल के प्रति एजुकेशन के अंदर किस तरीके की एजुकेशन हमें चाहिए, किस तरीके की एजुकेशन हमारे देश को चाहिए, उसके विकास के लिए एजुकेशन चाहिए, ठीक है। तो ये वाले इस लाइन की हिंदी होगी। अच्छा, आर क्या कह रहा है, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है, one of the important aims of the education would be to create the required range and nature of trained man power assess to be needed by different sectors of national growth. भाई कोई इसमें दोहराया नहीं है कि एजुकेशन जो है उसका एक सपना तो ये भी है कि ये जो है वो उन लोगों की रिक्वायरमेंट पूरी करके दे जो विभिन्न विभिन्न सेक्टर्स के अंदर लगे, मतलब विभिन्न जो विभिन्न प्रकार के जो सेक्टर हैं भारत के अंदर या किसी भी देश के अंदर, उसमें जो मैन पावर की जरूरत है उस मैन पावर को वो पूरा करके दें।
इस आर का मतलब हो गया। अच्छा, थर्ड एस पे आते हैं। एस क्या कह रहा है? The entire educational apparatus, the entire educational apparatus must be geared fulfil, progressively, progressively to fulfil the requirement to different of different phases of the our growth in every sector, primary, secondary and tertiary. मतलब जो, जो सभी के सभी एजुकेशनल उपकरण हैं उनको इतना प्रोग्रेस बनाओ कि वो फुलफिल कर सकें हर रिक्वायरमेंट को, जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर हैं, चाहे वो, चाहे वो प्राइमरी सेक्टर हो, चाहे वो सेकेंडरी सेक्टर हो या थर्ड सेक्टर हो, इनकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी कर सके। तो एक ये चीज। अब देखिए बात तो हो रही है सब में, देखिए आपके सामने एस क्यू पी आर है। अब एक चीज ये है, ये सारी रिक्वायरमेंट पूरी कैसे होगी? ये सारी रिक्वायरमेंट पूरी कौन करेगा? एजुकेशनल होंगे ना, एजुकेशनल। तो हम बात करेंगे ना एजुकेशन से, हम बात करेंगे एजुकेशन से, हम बात कर रहे हैं ऐसा एजुकेशन सिस्टम बनाने की जहां पर हमारे नेशन की डेवलपमेंट हो चुकी है। तो डेवलपमेंट की बात यहां से आ रही है। इस डेवलपमेंट में हम बता रहे हैं कि हमें किस किस सेक्टर में क्या क्या चीजें चाहिए। सो तो हमें किससे शुरुआत करनी चाहिए? हमें क्यू से शुरुआत करनी चाहिए। तो इसका आंसर तो क्यू हो गया, क्योंकि इसमें एक ही लिखा हुआ है Q. Q R S P is the right answer. Clear? यहाँ पर आप जब लगा के देखेंगे ना आपको पता चल जाएगा। तो हम बात कर रहे हैं, हमें ऐसे ऐसे लोगों की जरूरत है, ठीक है। तो ये हो गया आपके सामने 17 का सेकंड। अच्छा, एटीन्थ पे चलते हैं। एटीन्थ क्या कह रहा है? वही पी क्यू आर एस एक बार खुद ट्राई करिए, फिर मैं करवाता हूँ। चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। जो क्वेश्चन होते हैं ना पी क्यू आर एस वाले, ये क्वेश्चंस बिना आपके रीडिंग के नहीं हो सकते। कुछ एक चीजें होती हैं जहां ट्रिक काम कर जाती है, लेकिन कुछ एक जगह होती है जहां पर ट्रिक काम नहीं करती है। ओके, आओ जरा आपके सामने जो ऑप्शन दिए पी एस आर क्यू, यानी सभी दे, सभी के सभी दे दिए इन्होंने। तो आओ जरा इसको करते हैं। अब एक चीज तो ये है, and the lack of leadership leave no force inside this organisation to break out of the, break out of the morass. मतलब मोरेस का मतलब होता है दलदल, इस इस दलदल को नहीं तोड़ेंगे, मतलब कि uh, कमी है लीडरशिप की, और जिस कमी के कारण हाँ, जो एक तरीके की पावर चाहिए एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो इस दलदल को तोड़ सके वो नहीं है, ठीक है, उसकी चीज़ की कमी है, उस लीडरशिप की कमी है। तो इस आर का तो मतलब ये हो गया। तो आर से तो देखो शुरुआत होनी नहीं है, बात किस चीज़ की हो रही है अभी हमें क्लियर नहीं है। पी के ऊपर आते हैं। Bureaucratic, bureaucratic cultures can smoother those who want to respond to shifting condition. Bureaucratic जो कल्चर है वो उन लोगों का गला घोट रहा है जो रिस्पॉन्ड, जो जवाब दे रहे हैं शिफ्टिंग कंडीशंस के प्रति। तो एक ये चीज अभी क्लियर नहीं हुई है, चलिए ठीक है एक बार यहां पर रख लेते हैं। अच्छा, क्यू पे आते हैं, देखिए आर तो होगा नहीं ना, आर तो होगा नहीं। Arrogant managers can over evaluate their current performance and competitive position, listen poorly and learn slowly. देखिए जो घमंडी मैनेजर्स होते हैं ना, वो अपनी परफॉर्मेंस को ज़्यादा आंकते हैं, ज़्यादा हाँकते हैं, लेकिन वो सुनते कम हैं और सीखते बड़े स्लोली हैं। पुअर उनकी लिसनिंग होती है, किसी को सुनना उनके लिए बस की बात नहीं होती और वो स्लो बहुत होते हैं, ठीक है। एक एरोगेंट मैनेजर की बात हो रही है। Inwardly focused employee can have difficulty seeing the very force that present threat and opportunity. जो अंदर मतलब अंतरात्मा इनवर्डली होते हैं, हार्टली मतलब दिल से फोकस्ड पर्सन एम्प्लॉय होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, वो आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ को नहीं देख पाते हैं, वो आने वाले थ्रेट को नहीं देख पाते हैं। अब किन के लिए भाई, अब बात क्या हो रही है, बात हो रही है एरोगेंट मैनेजर से। अब अगर मैं कह दूं कि अंदरूनी जो एम्प्लॉय मतलब कि जो अंतरात्मा जिनकी पूरे दिल से फोकस कर रहे हैं एम्प्लॉय, उनको दिक, दिक्कत होती है आने वाले अपॉर्चुनिटीज़ को देखने में या आने वाले खतरे को देखने में, तो एस से तो शुरुआत होगी नहीं, क्योंकि एकदम से बात बोलना ये सही नहीं होगा, ठीक है। तो एस वाला यहाँ पर कट गया, तो पी पी और क्यू बचते हैं। पी और आर में देखते हैं, पी और आर कहता है कि भाई ब्यूरोक्रेटिक कल्चर जो वो गला घोंट रहा है, ठीक है, और and the lack of leadership leaves no force. अब जो लीडरशिप की कमी है, जो इस ऑर्गेनाइजेशन के इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लीडरशिप की कमी है जो इस दलदल को तोड़ सके, इस घटियापंथी को उसे दूर निकाल सके। तो पी और आर तो बेस्ट है भैया, पी और आर तो बेस्ट हैं, ये दोनों आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल उठता है, पी और आर के बाद क्यू है, क्यू कहता है arrogant manager can over evaluate. अब आप बात ये बोल रहे हो कमी है, तो पहले तो आपको ये बात बोलनी पड़ेगी ना क्या हो रही है बात, एक्चुअल में बात क्या चल रही थी। बात तो एरोगेंट मैनेजर से चली थी ना, वो अपनी क्षमताओं को माप लेते हैं, जिसके चलते जो जो एम्प्लॉय हैं उनको प्रॉब्लम हो रही है, और वो चेंज करते हैं, वो रिस्पॉन्ड करते हैं इन कंडीशंस के खिलाफ, तो उनका गला घोंटा जाता है। तो यहाँ पर Q S P R best answer बनेगा आपके लिए। तो एटीन्थ का बनता है fourth, Q S P Q S P R, clear. जो नाइनटीन्थ और ट्वेंटीथ है उसके अंदर आप लोगों को नाइनटीन्थ के अंदर देखिए एक्टिव पैसिव है, ठीक है, एक्टिव पैसिव आप लोगों को निकालने हैं, और जो ट्वेंटी है उसके अंदर डायरेक्ट इनडायरेक्ट है। चलिए एक बार कोशिश करिए। अच्छा, नाइनटीन्थ और ट्वेंटी जो क्वेश्चन है, मैं सच कह रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपके चार नंबर के फ्री के हैं, जो टाइम बचाएंगे वो अलग से और फ्री के आपको नंबर देके जाएंगे वो अलग से। जरा देखिए, शी टीच अस इंग्लिश, मैंने इतना देखा है पी क्यू आर एस में थोड़ा बहुत आप लोगों को पी क्यू आर एस में थोड़ी बहुत आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि उसके अंदर कॉम्प्रिहेंशन मतलब आपकी कॉम्प्रिहेंड कितनी समझ है इंग्लिश के अंदर वो परखी जाती है। ट्रिक थोड़ी बहुत काम आती है, लेकिन रीडिंग स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर आप लोगों की। वैसा ही जो आप 21 से लेकर 25 क्वेश्चन देखेंगे जिसके अंदर फिल इन द ब्लैंक्स या फिर कहीं फिलर्स होंगे, उसको भरने के लिए भी आप लोगों को एक समझ की जरूरत पड़ती है। लेकिन ये जो चीज़ होती है ना, ये पूरा आपके ट्रिक के ऊपर, ट्रिक के ऊपर या आप ऑप्शन क्या कहते हैं, एलिमिनेशन। एलिमिनेशन के थ्रू आप लोगों को, आप लोग इन चीज़ों को कर सकते हैं। कैसे एलिमिनेशन के थ्रू? देखिए शी टीच अस इंग्लिश, अब इसमें क्या है, इंग्लिश वी वर, देखिए वी वर, अब देखिए इज बीइंग तो वैसे ही कटेगा ना क्योंकि कहीं पर है ही नहीं, है इज बीइंग है, ये सारी चीज़ें कट रही हैं। अब आएगा क्या, सेकंड। क्यों कट रही है? क्योंकि कोई आईएनजी वाली चीज़ थी, थी नहीं। अरे सिंपल टेंस था, हैव बीन हैड बीन, काहे को लगाएंगे? तो ये देखिए दो नंबर इजीली मिलते हैं यहाँ से, इजीली मिलते हैं। अच्छा देखो, Nisha Nisha said to Swati will you help me in my project just now. और नाउ का आपको पता है जब इनडायरेक्ट डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जाते हैं तो वो क्या बनता है, T H E N then बनता है, ठीक है, T H E N then बनता है। तो कहाँ है, ये रहा इकलौता, तो छिक छिक के बोल रहा है मैं हूँ सेकंड, तो इसका आंसर आ गया सेकंड। तो दो नंबर यहाँ से आ गया। देखिए ना टाइम लगा, ना इसके अंदर आपको इतनी ज़्यादा कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़े, कॉन्सेप्ट की तो देखो जरूरत पड़ेगी, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर कोई इतना भारी चीज़ नहीं लगेगी, आपको कॉम्प्रिहेंशन की इतनी समझ जरूरत नहीं पड़ेगी, छोटी मोटी चीज़ें याद होनी चाहिए, आपके चार नंबर पक्के, टाइम बचेगा वो अलग से, क्लियर। अब आते हैं अपना 21 से लेके जो 24, 21 से लेके जो 25 क्वेश्चन है वो आप लोगों के सामने एक पैराग्राफ दिया है, इसके अंदर फिल इन द ब्लैंक्स आपको ढूंढना है कि क्या अप्रोप्रिएट ऑप्शन सही रहेगा यहाँ पर। अच्छा पहले की बात करते हैं, democracy should dash dignity of the individual. जो डेमोक्रेसी है शुड इंश्योर, इंश्योर करती है डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल की, हर एक प्रत्येक पर्सन की डिग्निटी को इंश्योर करती है। अच्छा बिल्ट क्यों नहीं आएगा? <laughs> क्योंकि भैया बिल्ट जो है वो सेकंड फॉर्म है, इसलिए नहीं आ सकती। शुड है ऊपर देखो ध्यान से। कीप और सपोर्ट ये वैसे नहीं आ सकते क्योंकि डिग्निटी को कोई सपोर्ट <laughs> नहीं किया जाता ना कीप, ये कीप रखा जाता है, समझो इस चीज़ को। एक तो यहाँ पर हो गया, तो यहाँ पर आ गया आपके सामने इंश्योर, इसका आंसर क्लियर। अच्छा एक ये चीज़ है, it should also aim at the dash good of the greatest dash. अगर आप लोगों ने एक फिलोसफी की एक लाइन सुनी होगी ना, फिलोसफी की एक लाइन क्या होती है, फिलोसफी की एक अंग्रेज था, इंग्लिश मैन, अमेरिका का था शायद वो, हाँ, उनकी एक बात ये कही हुई है, ये बात ठीक है, वहाँ से बात निकली है। आ, मुझे ये बात याद आ गई जब मैं पढ़ रहा था, क्योंकि मैंने चीज़ें पढ़ी हुई हैं। तो देखिए रीडिंग से चीज़ें होती हैं, तो मुझे याद आया कि देखिए मैं एक ये पटरी बना रहा हूँ, ठीक है, एक पटरी बना रहा हूँ और सेम सेम पटरी यहाँ से जा रही है, ठीक है, और ये पटरी जो है यहाँ से एक ट्रेन आ रही है, या आप ये जो ट्रेन है इसको इस साइड मोड़ सकते हो और इसको इस साइड भी जा सकती है, ठीक है। आप यहाँ खड़े हो, आपके पास हैंडल है, आप मोड़ने की पावर है। यहाँ पर एक व्यक्ति लेटा हुआ है और यहाँ पर पांच व्यक्ति लेटे हुए हैं, चार लगे हुए हैं, चाहे पांच, कितने भी व्यक्ति लेटे हुए हैं। अब आपके सामने ऑप्शन है कि क्या ये जो ट्रेन आ रही है, क्या आप इस <laughs> एक को मारना पसंद करोगे या इस पांचों को मारना पसंद करोगे, सोचो जरा। या फिर मैं कहूं कि आपको किसी व्यक्ति को इतना ज़्यादा टॉर्चर करना पड़ जाए कि वो उस टॉर्चर के बदले एक इन्फॉर्मेशन आपको दे और जिसके, जिसमें आप एक लाख लोगों की जान बचा सकते हो, तो आप करोगे? बेशक, बेशक करोगे। तो आपका जवाब हाँ होगा। अब ये इसको क्या कहते हैं कि भाई कम नुकसान झेल लो लेकिन फायदा, यानी ज़्यादा से ज़्यादा फायदा देखना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का। तो ये जो थी ना, it should aim at ग्रेटेस्ट गुड, सबसे ज्यादा फायदा हो, ऑफ द ग्रेटेस्ट नंबर, ज्यादा जनसंख्या का। तो ये एक लाइन थी यहाँ पर, it should also aim at greatest good, यहाँ पर आया greatest good and of the greatest number. तो ये हो गया आपके सामने क्लियर। उम्मीद है आप लोगों की चीज़ें क्लियर हुई होंगी। और ये वाली जो चीज़ है ना, रीडिंग से बेस्ट, रीडिंग से चीज़ें बनती हैं ये। अब आप इसमें ढूंढते रह जाओ स्मॉलेस्ट चीज़ों का, अ, कुछ भी डिजिट का, पीपल का, ठीक है। तो इंडिविजुअल, ग्रेटेस्ट इंडिविजुअल तो वैसे भी नहीं हो रहा, डिजिट नहीं होना था वैसे, तो यहाँ पर पता चल रहा है कि ग्रेटेस्ट नंबर यहाँ पर आने वाला है। क्लियर। अब आते हैं अगले पे। अब यहाँ क्या कह रहा है, the opposition party should dash the wrong plans, policies and decision of the government in power. भैया अपोजिशन क्या करेगी, जो रॉन्ग प्लान होंगे सपोर्ट करेगी? अरे बिल्कुल भी नहीं करेगी, अगेंस्ट ही जाएगी तो उसका अपोज करेगी। अगेंस्ट एक तरीके की प्रीपोजिशन होगी यहाँ पर, तो हम यहाँ पर लगाने से रहे, तो अपोज यहाँ पर एक वर्ब चाहिए थी क्योंकि शुड आया हुआ है, तो अपोज यहाँ पे रिले ऑन यानी निर्भर होना, वो हम वैसे भी नहीं लगाएंगे, तो अपोज यहाँ पर आना था। क्लियर हुआ यहाँ पे फोर ट्वेंटी फोर क्वेश्चन। अच्छा आगे आओ जरा, फिर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कहते हैं the government should cater to the dash needs of the people to make it position solid. तो गवर्नमेंट को बड़ा ध्यान रखना चाहिए, उन चीज़ों को लेने लेके आना चाहिए जो रियल में पीपल, जो लोग हैं उनको ज़रूरत है, और अपनी पोजीशन को वो मजबूत करें। तो क्या है, इमोशनल लग्जीरियस गलत है, मेयर केवल गलत है, जेन्युइन, जेन्युइन नीड जो होती है ना पीपल की, वो उसको ध्यान रखना चाहिए गवर्नमेंट को। तो यहाँ पर आपके सामने आ गया फर्स्ट यानी जेन्युइन। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये जो वीडियो है वो अच्छे से समझ में आई होगी, इनमें जो कॉन्सेप्ट समझाए गए हैं वो अच्छे से समझ आई होगी। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए मेरा धन्यवाद आप कर सकते हैं। कैसे धन्यवाद भैया, बस बिल्कुल आप बस लाइक कर दीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और ज़्यादा ही धन्यवाद करना है तो शेयर कर दीजिए किसको भैया, वीडियो को भी, वीडियो को भी और चैनल को भी, तो दोनों को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ मतलब वीडियो तो क्या सब्सक्राइब होगी। और साथ ही साथ आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया वो मिलेगा आप लोगों को, आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को इसका लिंक दिया मिलेगा, जहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। पी पी एफ लिख दिया क्या मैंने, पीडीएफ है ये, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.